इसी एक को आपको मानना होगा कि वह लोग तेंपरेचर एक ही रहेगा तब तो कोई फरक ही नहीं पड़ेगा वही टेंपरेचर इकलिब्रियम में हो जायागा तो हम लोग जो है इन दोनों को जब मिक्स किये हैं सपोज कीजिए ठीटा वन इस ग्रेटर दें तीटा जिसका टेमपरेचर एकजामतर भी ले सकते हैं कि 60 डिशल्स है और यह है 40 डिशल्स है हीट को अन्रूज करेगा जो ज़्यादा टेमपरेचर पे होगा होड होगा वह इसको फिर्ट जो दोनों को मिला दिया गया लेकिन इसको मिलाने बाद भीज पर सोचेँ कि दो बाड़ी ह और या सब्समें एक्षेंज कर रहा है तो जो फॉस्ट बॉड़ी है थिक्ए है वो थीटा बन से थीटा पर आया मतलब फरस्ट बॉड़ी जो होगा तो थीटा न टमप्रेचर पर था पो ते फॉल करके इसीटा होगया जो सेकन्ड बॉड़ी था थीटा टूपर था और यह तो first body के लिए heat lost by first body या first liquid आप कह सके heat lost by first body या liquid कितने इक बराबर आएगा तो हम लोग इसको सपोर H1 लिखते हैं ह एचवान लिक्वज्ट तो हो जाएगा M1 C1 और यहाँ पर delta theta कितना होगा तो theta 1 से theta तो इसका देल्टा ठीटा का वैलु हो जाएगा ठीटा 1-टीटा और दूसरा अब निकालेंगे हीट लोस्ट बाई सेकेंड लिक्विड हीट लिक्विड क्या हुआ है तो जो हीट गेंड करेगा तो इसका मास है स्क्राइब two specific C two और यहीट जो डेंगेगा उसमें लेल्टा लीटा मतलंब चेंजिन टेंपरेचर नेटा मईनस तुद्ध संवर सब्सक्राइब जब हीट्वर हुगा तो इनिशियल मेंसे करनिकालेंगे sahil कielle कि यह देखे हो गया अब हीट लौस्ट फॉस्ट लिपिट यह लिक्विड इसको हीट दे गाँ यह दोलों हीट इक्वा होना चाहिए हम लुग लिखेंगे बाइप प्रिंसिपल और करेडरोट से ब्राइप फ्रिंशपर ऑफिंसपंपल करें क्या होना चाहिए है हीप लौस इतव टूंच वह स्थिए बएधि कि लौस टान ही हिट यह यह आप कर रहे हैंं तो पहला जोदा हमुं लोह का हीट लोष कि इतने क्षेज बार रहा थे अछिट लोष गया था इसके बार में आप इसको सॉल्फ करेंगे इसको जब सॉल्फ करेंगे तो देखिए बड़ा फॉर्मूला या गोलियर्ट्रिक टाइप का डेबलफ हो जाएगा वो देखिए किस तरह से डेबलफ हो जाएगा क्या स्वल्फ करना है देखिए M1 C1 थीटा 1 माइनस थीटा इकवल स्टू M2 C2 थीटा माइनस थीटा देखिए इसको मुल्टिफ्लाइ करके प्रोडक्स को जब एक साथ लेंगे तो इधर आजाएगा M1 C1 थीटा 1 माइनस M1 C1 थीटा इकवल स्टू M2 C2 थीटा माइनस M2 C2 थीटा 2 यह आगया अब तर्म थीटा वाले पे एक तरफ ले लिजे यह हो जाएगा M1 C1 थीटा M2 C2 थीटा उपर स्टू M1 C1 थीटा 1 प्लस M2 C2 थीटा इसको थीटा कॉमन आप ले लिजेगा थीटा का वैलू जो निकालेंगे तो यह से आजाएगा M1 C1 थी ू थीटा 2 थीटा 2 दिवाइड बाइ M1 C1 प्लस M2 C2 थीए धे कोमन टेम्परचर निकालने का एक फ्रूला रही थी हैं कोई भी बिडोन लिज़ों से कर रहें हैं तो मिक्सिंग करने के बाद जो मुझमन इस पर फैनल इन याने वाला है वह यहीडी को लिए पाल पारली थ जैसे तीन लीक्विड हैं तीनों को आपने मिला दिया तो उसका देखें क्या फर्म न लिखेगा M1 C1 theta 1 plus M2 C2 theta 2 तीसरा लिक्विड का स्टेटस था M3 C3 theta 3 तीनों का मास अलग specific heat capacity अलग temperature अलग कि नीचे में हम लोग divide किससे करेंगे M1 C1 M2 C2 M3 C2 यह theta क्या चीज़ आ गया equilibrium container तीन लिक्विड मिक्स करें तीन लिक्विड का मतलब हो गया जैसे मानी यह तीन कंटेनर हैं कि इसमें एक लिक्विड है दूसरा लिक्विड है तीसरा लिक्विड यह था M1 C1 theta 1 इसका मतलब हुआ इसका मास था M1 specific heat capacity है C1 और initial temperature है theta 1 दूसरा लिक्विड है यह है M2 specific heat capacity C2 और इसका temperature है theta 2 यह है आपका M3 यह है C3 और temperature है theta 3 यह तीनों को जब mix कर देंगे हम लोग liquid को तो जो theta का value आने वाला है कि finally क्या होगा यह container में भी हम लोग डाल देते हैं तीनों liquid mix कर दिया गया तो तीनों liquid mix होगा तो temperature इसका theta हो जाएगा और जो theta temperature आने वाला है उसको निकालने के लिए आप यह generalized formula यह चार-पांच और रहेगा तो आप बढ़ा सकते इस तरहीं किसे तो इस इस हाओ की फाइन final equilibrium temperature of a mixture क्या निकाला है हम लोगों ने अभी equilibrium temperature of mixture यहाँ पे theta को हम लोग बोल सकते हैं theta है इक्विलिग्रियम temperature temperature of mixture तो इससे आपको कोई भी formula रहेगा तो इससे आप निकाल सकते हैं आपको यह याद रखना होगा बस कि initial temperatures सब specific heat और सबका अलग अलग जो quantity of liquids usually mixing liquids में होता है solids में होता तो इस तरह से हम इसको दिखा सकते हैं आपको अलगस